Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. बात करेंगे वेदांता के क्वार्टर वन के नतीजों के बारे में जो कि अभी जस्ट रिलीज हुए हैं मैनेजमेंट की ओर से, और नतीजे जो बाजार का एक्सपेक्टेशन था, जो अनुमान था, उसके अकॉर्डिंग ही देखने को मिल रहा है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे and year one year basis पे। तो नतीजों को हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे और आगे किस तरह की पॉसिबल मोमेंटम share price के ऊपर नजर आ सकती है, किस तरह के लेवल और टारगेट दिखा सकते हैं, उसके ऊपर भी डिटेल में एनालिसिस करेंगे। और देखा जाए फ्रेंड्स तो वेदांता ने पिछले चार ट्रेडिंग सेशन की अगर हम बात करें तो पिछले चार ट्रेडिंग पहले दो सौ पचपन रुपये के आसपास लो बना रहा था और वहाँ से दो सौ बहत्तर रुपये तक की मोमेंटम देखने को मिली, यानी share price के ऊपर अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल रहा है, जो कि अभी रिसेंटली एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल के आसपास आ चुका है। तो यहाँ पे क्या खरीदारी करनी चाहिए, क्या करना चाहिए, उसके ऊपर भी डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें और चैनल पर नया है तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वेदांता के क्वार्टर वन के नतीजे आप लोगों के सामने है। यहाँ पे हम जो रिजल्ट्स देख रहे हैं वो कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स है और यहाँ पे आपको जो सारी वैल्यूज़ देखने को मिलेगी वो इन करोड़ में नजर आएंगी। यहाँ पे आपको क्वार्टर वन के नतीजे देखने को मिलेंगे जो कि आज ही रिलीज हुए हैं और यहाँ पे आपको क्वार्टर फोर के नतीजे नजर आएंगे और यहाँ पे आपको पिछले साल क्वार्टर वन के नतीजे देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे हम कंपेयर करेंगे कि quarter and quarter and year on year किस तरह के नतीजों में डिफरेंस देखने को मिलता है और उसके अकॉर्डिंग किस तरह की मोमेंटम share price के ऊपर नज़र आ सकती है। जैसा कि फ्रेंड्स अगर हम बात करें सबसे पहले टोटल इनकम की, तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस बार क्वार्टर वन में तकरीबन उनतीस हज़ार एक सौ इक्यावन करोड़ का टोटल इनकम देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले साल सोलह हज़ार नौ सौ अट्ठानवे करोड़ का टोटल इनकम रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन ऑलमोस्ट दुगना हमें टोटल इनकम में इजाफा देखने को मिल रहा है ईयर वन ईयर बेसिस पे। लेकिन अगर हम क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे देखें तो ऑलमोस्ट यहाँ पे हमें टोटल इनकम फ्लैट ही देखने को मिल रही है। तो ये अपने आप में एक अच्छा और पॉजिटिव पॉइंट साबित हो सकता है वेदांता के लिए। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आ रहा है सात हज़ार तीन सौ करोड़ का, जो कि पिछले साल की अगर हम बात करें तो तकरीबन दो हज़ार तैंतीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। तो यहाँ पे हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ऑलमोस्ट तीन गुना ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो ये अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे हमें पॉइंट देखने को मिल रहा है। और अगर हम बात करें क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे तो यहाँ पे भी हमें बढ़िया बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जो कि क्वार्टर फोर में छः हज़ार पाँच सौ सोलह करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा था। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये बाज़ार अपने आप में काफ़ी पॉजिटिवली इस रिजल्ट्स को ले सकता है। और अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो आफ्टर टैक्स यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट निकल के आया है और यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं तकरीबन 4280 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले साल की अगर हम बात करें तो तकरीबन 1033 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमें नेट प्रॉफिट में भी ज़बरदस्त इजाफा देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अगर हम क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे देखें तो यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिल रही है नेट प्रॉफिट में। लेकिन फ्रेंड्स इसका मुझे नहीं लगता कि कोई नेगेटिव इम्पैक्ट हमें share price के ऊपर देखने को मिला। अगर हम नतीजों को और अच्छे से समझना चाहते हैं तो जैसा कि यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अर्निंग पर शेयर रेशियो की अगर हम बात करें तो इस बार क्वार्टर वन में ग्यारह रुपये चालीस पैसे का कंपनी को पर शेयर पे प्रॉफिट हुआ है। अगर हम पिछले साल की बात करें तो पिछले साल क्वार्टर वन में दो रुपये अस्सी पैसे का कंपनी को पर शेयर पे प्रॉफिट हो रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़बरदस्त हमें अर्निंग पर शेयर रेशियो देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें पिछले क्वार्टर की तो सत्रह रुपये सड़तीस पैसे का कंपनी को पर शेयर पे प्रॉफिट हो रहा था। तो यहाँ पे क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे हल्की सी गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन फ्रेंड्स जैसा मैंने आपको बताया, इसका मुझे नहीं लगता है कि कोई खास नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिले। तो नतीजे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव निकल के आए हैं, अच्छी खासी मोमेंटम share price के ऊपर देखने को मिल सकती है। लेकिन कुछ स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल भी है, उसके ऊपर वेदांता निकलता है तभी यहाँ पे आपको एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो आगे किस तरह की मोमेंटम share price के ऊपर नजर आती है उसके ऊपर भी डिटेल में एनालिसिस करते हैं। और देखा जाए तो नतीजे काफ़ी शानदार निकल के आए हैं फ्रेंड्स। तो अगर मैं बात करूँ आज के कारोबार के सिचुएशन की, तो जैसा कि आप देख सकते हैं एनएसई की वेबसाइट के ऊपर मैंने वेदांता को सर्च करके रखा है। तकरीबन चार रुपये पच्चीस पैसे की बढ़ोतरी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग की बात करो तो तकरीबन दो सौ सड़सठ रुपये अस्सी पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी और आज में ओपनिंग देखने को मिली दो सौ अड़सठ रुपये साठ पैसे पे। हल्की सी गैप ऑफ ओपनिंग देखने को मिली, हाई बनाया दो सौ तिहत्तर रुपये सत्तर पैसे का और, और लो देखने को मिला था दो सौ सड़सठ रुपये पे। और फाइनली क्लोजिंग हमें डे हाई के आसपास ही नजर आ रही है। डिलीवर परसेंटेज की बात करें तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई वो तकरीबन पचास लाख नब्बे हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई, जिसमें से डिलीवर क्वांटिटी की बात करें तो तकरीबन तेरह लाख चालीस हज़ार क्वांटिटी डिलीवर क्वांटिटी नज़र आ रही है। डिलीवर परसेंटेज निकल के आ रहे हैं और छब्बीस परसेंट के आसपास के डिलीवर परसेंटेज देखने को मिल रहा है। तो कारोबार का सिचुएशन तो ठीक ठाक ही देखने को मिल रहा है। तो चार्ट्स के ऊपर नज़र करते हैं कि किस तरह की मोमेंटम आगे आने वाले दिनों में देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहें। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वेदांता का चार्ट मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे और जैसा मैंने आपको बताया कि पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। तकरीबन 255 के आसपास का लो बनाया और आज हाई तकरीबन दो सौ बहत्तर रुपये के आसपास। तो यहाँ पे तीन दिन में बढ़िया तेज़ी देखने को मिल चुकी है, यानी रिजल्ट से पहले ही हमें share price के ऊपर अच्छी मोमेंटम देखने को मिल चुकी है। और देखा जाए तो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, जैसा कि आप देख सकते हैं दो सौ पचहत्तर रुपये का। तो यहाँ पे दो सौ पचहत्तर रुपये के ऊपर डे बेसिस पे क्लोजिंग देता है वेदांता, तभी मुझे लगता है कि ऊपर की तरफ दो सौ छन्नू रुपये तक के target देखने को मिल सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे शब्दों पे ध्यान दीजिए, दो सौ पचहत्तर के ऊपर डे बेसिस पे क्लोजिंग देगा तभी यहाँ पे आपको एक बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है। अदरवाइज मुझे लगता है कि यहाँ पे साइडवेज मोमेंटम दिखा सकता है वेदांता, जो कि अपने आप में एक बढ़िया रजिस्टेंस लेवल है और बार बार इसी लेवल के आसपास हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। और नीचे के लेवल पे खरीदारी करने के लिए दो सौ तिरसठ रुपये के आसपास आता है, तब यहाँ पे आप पोजीशन बना सकते हैं। शॉर्ट टाइम फ्रेम पे ऐसे लगा सकते हैं 255 का और टारगेट 275 और दो सौ छियानवे तक के ले सकते हैं। और नीचे के लेवल पे दो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, जैसा मैंने आपको बताया 255 का और उसके नीचे ढाई सौ रुपये का 250 का। तो नीचे के लेवल पे दो सपोर्ट लेवल को वॉच आउट करें और ऊपर की तरफ यहाँ पे रिसेंटली तो दो रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अगर गिरावट होती है तो फिर ये भी अपने आप में एक बढ़िया सपोर्ट लेवल है दो सौ तिरसठ रुपये का। तो फ्रेंड्स आप इन लेवल को वॉच आउट करें, अपना स्टडी कंडक्ट करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.